Hello friends, welcome back to my channel all in. तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, festival का सीज़न चल रहा है और सब कोई चाहता है, सबकी चाहत होती है कि हमारा फेस ग्लो करे, सबसे अलग दिखे, सबसे सुंदर दिखे। लेकिन festival के साथ साथ काम भी बहुत बढ़ जाता है, जिससे बहुत सारी लेडीज ऐसी होती हैं जिन्हें टाइम बिल्कुल नहीं मिल पाता है कि अपने फेस को निखारने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए। तो ऐसे में हमें चाहिए होता है इंस्टेंट फेस ग्लो पैक, जो हमारे स्किन को, हमारे चेहरे को बहुत ही कम समय में चमकदार बना दे। तो ऐसा ही एक face pack मैं लेके आई हूँ, बताने वाली हूँ, जिससे आप अपने फेस पर इंस्टेंट ग्लो ला सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इस पैक को बनाना कैसे है। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बोलना चाहूँगी कि अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस पैक को बनाना कैसे है। फ्रेंड्स, इसके लिए चाहिए हमें पपीता। पपीता हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारी स्किन के दाग धब्बों को दूर करता है, हमारी स्किन को क्लियर और बेदाग बनाने में बहुत ही हेल्प करता है। पता है इसमें ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करने में बहुत ही हेल्प करता है और आपके डेड सेल्स को रिमूव करेगा, आपकी स्किन को फ्रेश बनाएगा। उसके बाद हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी एक ऐसा नेचुरल डिटॉक्सीफायर है जो हमारी स्किन में से एक्सेस ऑयल को रिमूव करता है, जो हमारे फेस पर दाग धब्बे दूर करता है और फोड़े फुंसी जिसको प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म करेगा। जिसको एक्ने की दिक्कत होती है ना, उसमें भी बहुत हेल्प करेगा, धीरे धीरे बिल्कुल ठीक हो हो जाएगा। उसके बाद हमें चाहिए चावल का आटा। चावल का आटा फ्रेंड्स हमारी स्किन को लाइट एंड ब्राइट करता है, हमारी स्किन पर स्क्रब का काम करता है। और चावल का आटा जो है ना फ्रेंड्स, वो एक स्किन ना वाइटनिंग के लिए भी जाना जाता है। चावल का आटा, चावल का आटा हमारी स्किन को लाइट एंड ब्राइट करता है, हमारी स्किन को बहुत ही स्मूथ बनाता है। उसके बाद हमें चाहिए हनी। फ्रेंड्स, हनी जो होता है, जो शहद है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है। इसमें बहुत सारे ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारी स्किन को बहुत ही खूबसूरत और जवान बनाए रखने में बहुत ही हेल्प करते हैं। बहुत लंबे टाइम तक आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखते हैं और आपकी स्किन में एक अलग सा निखार लाते हैं। आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करके एक अलग सा चमक आएगा उसमें। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे नींबू। फ्रेंड्स, नींबू में विटामिन सी होता है जो हमारी स्किन को लाइट एंड ब्राइट करता है। नींबू एक नेचुरल ब्लीच का भी काम करता है। फ्रेंड्स, जो ये होता है ना, नींबू होता है, हमारी स्किन को निखारता है, हमारे रंग को साफ करता है, आपके दाग धब्बों को दूर करता है। जिसमें जिसको अनइवन स्किन की टोन की प्रॉब्लम होती है ना, उसको भी ये दूर करता है। और अगर आप नींबू को अपने फेस पे अप्लाई करते हैं ना, तो वो हमारी स्किन को एक ऐसा फ्रेशनेस देता है कि वो चमकने लगती है और अंदर से रेडियंस आ जाती है हमारे फेस पे। तो अब ये सारी चीज़ों को हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। आप इसको मिक्सी में पीस लीजिए या ऐसे ही क्रश कर लीजिए, जैसी आपकी इच्छा हो वैसी, बस एक स्मूथ पेस्ट बनना चाहिए। तो देखिए आपका ये super whitening pack, instant whitening pack बन के रेडी हो गया है।
बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा ये। तो फ्रेंड्स, इसको फेस पे अप्लाई करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना है कि अपने फेस को पहले लगाने से पहले अच्छे से क्लीन करना है, अच्छे से साफ़ कर लेना है, उसके बाद ही इसको अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो जब अपने फेस को आप धो लेंगे अच्छे से, उसके बाद इसको आप अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर दीजिए, चारों तरफ लगा दीजिए अपने पूरे फेस पे, और इसको आप कम से कम 20 से 25 मिनट तक अपने फेस पे लगा के छोड़ दीजिए। इसको ड्राई होने दीजिए, पूरा ड्राई ये नहीं होगा क्योंकि आप इसमें शहद डाले हैं ना, तो पूरा ड्राई नहीं होगा ये, लेकिन 20 से 25 मिनट आप इसको छोड़ देंगे तो आपके फेस पे एक अलग सा निखार आएगा, बहुत ही खूबसूरत लगेगा फ्रेंड्स। लेकिन लगाने से पहले एक बार बात बता देती हूँ आपको कि ये तो ऊपर से आपके चेहरे को निखारेगा, लेकिन अंदर से आपकी स्किन को अच्छा बनाना है, अगर अपनी स्किन को हाइड्रेट रखना है तो आपको अच्छा अच्छा खाना भी पड़ेगा। तो इसलिए आप अच्छी अच्छी चीज़ों को खाएं, हरी साग सब्जियां खाएं, खूब पानी पिए, ताकि अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से आपकी स्किन ग्लो करे और लोगों की भीड़ में आपका चेहरा एक अलग ही नज़र आए, अलग चमक नज़र आए। तो फ्रेंड्स, इसको आप अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए, इसको 20 से 25 मिनट के लिए ऐसे ही लगा के छोड़ दीजिए, सूखने दीजिए। उसके बाद अपने फेस को धो लेना है। लेकिन आप इसको वीक में कम से कम 3 बार अप्लाई कर सकते हैं, या कहीं जा रहे हैं तो आप इसको इंस्टेंट तैयार करिए, अपने फेस पे लगाइए और जितना देर रख सके 20 से 25 मिनट, 15 मिनट, जितना आपको टाइम है उतना रखिए। उसके बाद इसको आपको नॉर्मल पानी से धो लेना है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा फ्रेंड्स, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप इसे लगाइएगा और इसका रिजल्ट मुझे कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि बहुत इफ़ेक्टिव है। मैंने इसे खुद लगाती हूँ, मैं खुद ट्राई करती हूँ पहले, फिर आपको बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर बनाइए, लगाइए, अपने फेस पे एक अलग सा निखार पाइए, बहुत ही खूबसूरत आपका चेहरा हो जाएगा। फ्रेंड्स, इस पैक को एक और बात बता देती हूँ कि इसे आप जेंट्स और लेडीज़ दोनों लगा सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। लेकिन फिर भी आप चाहें तो इसका पैच टेस्ट कर सकते हैं। आप इसको अपने गले पे या हाथों पे लगा के चेक कर सकते हैं। तो देखिए, ये मेरा हो गया है। अब मैं इसको अच्छे से वॉश करके आती हूँ। देखिए तो मेरा चेहरा आप खुद देख सकते हैं, मैंने वॉश कर लिया है। कितना एक ही बार से एक ही बार के रिजल्ट में आपको देख सकते हैं कितना शाइन कर रहा है, कितना चमक रहा है, ग्लो आ गया मेरे फेस पे। आप खुद देख सकते हैं। आपको इसके ऊपर किसी भी मेकअप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका चेहरा ऐसे ही ग्लो करेगा। बहुत ही सुपर सॉफ्ट लग रहा है, बेबी सॉफ्ट लग रहा है मेरा फेस। तो फ्रेंड्स, आप इस पैक को ज़रूर लगाइए और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।